हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों आप सभी के लिए essential English grammar by Raymond Murphy. दोस्तों एक शानदार किताब धीरे धीरे आगे बढ़ते जा रहे हैं जिसमें और दोस्तों एडजेक्टिव के बारे में जाना था पिछले वीडियो में। मुझे लगता है कि बहुत अच्छे से चीजें बताई जा रही है किताब। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट जो हमें पढ़ना है वो है एडवर्ब। एडजेक्टिव जहां विशेषण था, एडवर्ब यहां पे क्रिया विशेषण है। मेरी बात को समझेगा, एडवर्ब यहां पे क्रिया विशेषण है। एक एक करके समझेंगे तो आपको भी समझ आ जाएगा। यहां पे देख सकते हैं क्विकली, बैडली, सडनली एक्सेट्रा, इन्हें हमने नाम दिया है एडवर्ब। कैसे समझिएगा बहुत ध्यान से। यहां पे एक फोटो दिखा रखा है, सात बज के दस मिनट, सात बज के बारह मिनट, सात बज के पंद्रह मिनट गायब। क्यों? He ate his dinner very quickly, बड़ा ही जल्दीबाजी में वो खा गया। तो आपको समझना है दोस्तों, इंसान क्विक हो सकता है, खाता वो क्विकली है। मेरी बात को सुनिए वापस से, इंसान क्विक हो सकता है, खाता वो क्विकली का क्या मतलब है? इसका मीनिंग ये है मेरा दोस्तों कि आप एक बात को बहुत अच्छे से समझिए, किसी भी नाउन के लिए हम एडजेक्टिव लगा सकते हैं, किसी भी नाउन के लिए हम एडजेक्टिव लगा सकते हैं, किसी भी वर्ब के लिए एडवर्ब ही लगाएंगे। क्या ये बात समझ आ रही है? किसी भी वर्ब के लिए एडवर्ब ही लगाएंगे। तो यहां पे देखें एक और एग्जाम्पल हमारे पास है। यहां कह रहे हैं suddenly the shelf fell down. Suddenly अचानक से, ये भाई साहब पढ़ रहे हैं और अचानक से उनके ऊपर गिर पड़ी, तो अचानक से शेल्फ फेल डाउन। तो आपको यह समझना है, यहां फेल के लिए सडनली लगाया है, यहां एट के लिए क्विकली लगाया है। Quickly and suddenly are adverb. तो आमतौर पे मोटा मोटी बात करूं मैं तो एडजेक्टिव के साथ एल वाई लगाते ही वो एडवर्ब हो जाएगा। ऐसा सभी जगह तो नहीं होगा, मैक्सिमम जगह होगा, सभी जगह नहीं होगा, मैक्सिमम जगह पे होगा। क्या मतलब है? एडजेक्टिव है क्विक तो एडवर्ब बन जाएगा क्विकली। ध्यान से देखेगा, जैसे बैड का बैडली, सडन का सडनली, केयरफुल का केयरफुली, हैवी का हैवीली, या फिर इजी का इजीली। तो आपको यह समझना है दोस्तों किस तरीके से हम आमतौर पे एल वाई लगाते ही एडवर्ब बनाते हैं। एडजेक्टिव है यानी विशेषण है, क्रिया विशेषण अगर बनाना है तो एल वाई लगा दीजिए। यहां तो शायद समझ आ गई बात। आगे देखिए दोस्तों, कुछ और बातें हम कह रहे हैं। Adverb tells you how something happen, कैसे कोई चीज हो रही है, how somebody does something. Again क्रिया की बात हो रही है, कोई चीज कैसे हो रही है, कोई चीज कैसे कर रहा है, होना या करना, उसी को तो वर्ब कहते हैं दोस्तों। तो यहां पे देखें एक फोटो दिखा रखा है जो कह रहा है इट इज रेनिंग हेवीली, बहुत तेज बारिश हो रही है। और देखें दोस्तों, द ट्रेन स्टॉप्ड सडनली, रुकने का काम बड़ा फटाफट हुआ।
Opened the door slowly, दरवाजा खोला बड़ा धीमे से, धीरे से। लिसन केयरफुली, सुनो ध्यान से। अंडरस्टैंड परफेक्टली, समझो अच्छे तरीके से, पूर्ण रूप से। आपने देखा कोई ना कोई वर्ब था जिसके लिए एडवर्ब लगा, कोई ना कोई वर्ब था उसके लिए एडवर्ब लगा। ये बहुत जरूरी है बात समझनी। और आगे देखें दोस्तों तो कंपेयर करते हैं हम लोग। एडजेक्टिव तो था जो हमने पिछले यूनिट में पढ़ा था, Sue is very quiet, Sue बड़ी शांत है। बी केयरफुल, तुम ध्यान से रहो, संभल के रहो। It was a bad game, it के लिए बैड गेम लगाया। I feel nervous यानी I am nervous मेरे लिए लगाया। ये सारी चीजें दोस्तों एडजेक्टिव थी। अब ध्यान से देखें एडवर्ब में क्या डिफरेंस आया। Sue speaks quietly, Sue is quiet, speaks quietly. Listen carefully, आपने देखा लिसन केयरफुल नहीं, लिसन केयरफुली वर्ब के लिए एडवर्ब लगेगा। बी केयरफुल होता खुद के लिए, सुनना ध्यान से, listen carefully. Team played badly, play के लिए बैडली लगाया। एंड वेटेड नर्वसली, वेट करना एक वर्ब है, तो वर्ब के लिए आप अगर यूज ले रहे हो तो एल वाई आएगा, और रेगुलर अगर आप ले रहे हो तो आप, मतलब रेगुलर का मतलब है एडजेक्टिव के रूप में ले रहे हो तो एडजेक्टिव आएगा। दूसरी चीज नोट करने वाली ध्यान से, आमतौर पे नाउन से पहले एडजेक्टिव लगेगा, वर्ब के बाद में एडवर्ब लगेगा। आमतौर पे ऐसा नोट करेंगे आप। दोस्तों कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो एडजेक्टिव एडवर्ब दोनों हैं। Sue's job is hard, job के बारे में हार्ड है। Ben is a fast runner, runner से पहले फास्ट है। The bus was late, bus के लिए लेट है। इसी तरीके से यही वर्ब एडवर्ब भी बनेंगे। Works very hard, work adverb है, एडवर्ब बड़ा हार्ड वर्क करता है। Ben can run fast, fastly कोई बोलने की जरूरत ही नहीं है, फास्ट एडवर्ब भी बन जाता है। I went to the bed late, मैं गया लेट। कुछ ऐसे वर्ब्स हैं, ध्यान रखना दोस्तों, कुछ ऐसे वर्ड्स हैं। गुड एडजेक्टिव है, वेल एडवर्ब है। Your English is good, English के लिए आया एडजेक्टिव के रूप में। It was a good game adjective के रूप में। एडवर्ब के रूप में देखिए, you speak English very well, speak एक वर्ब है। टीम प्लेड वेल, टीम मैंने अच्छा खेला, प्ले एक वर्ब है। जहां वर्ब वहां लगाया एडवर्ब यानी कि वेल, जहां एडजेक्टिव वहां लगाया गुड। गुड तो एडजेक्टिव ही रहेगा, लेकिन वेल का प्रयोग एडजेक्टिव के रूप में हो सकता है। वेल का प्रयोग एडजेक्टिव के रूप में हो सकता है अगर इल नहीं है, गुड हेल्थ में है तब। How are you, I am well, thank you. क्या ये बात समझ आई? गुड केवल एडजेक्टिव रहेगा, वेल केवल एडवर्ब रहेगा, कुछ कुछ जगह पे एडजेक्टिव बन सकता है वेल, ये ध्यान रखें। तो यहां हमारा थ्योरी पार्ट सारा समाप्त हो जाता है। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों एक्सरसाइज पे।
आराम से देखिएगा, हमें एक्सरसाइज में करना क्या है ये समझिएगा। सबसे पहली एक वो जो फिगर आ रही है वो तो आपने देख रखी है, इट इज रेनिंग हेवीली। ऐसा तो क्वेश्चन मतलब बुक के थ्योरी पार्ट में ही आ गया था। ही सिंग्स, अब ध्यान से देखिएगा, इसके कान और आंखें सब बंद है, ये बड़ा चिल्ला रहा है बड़ा ही बेदर्दी से, तो मुझे लगता है यहां पे आएगा ही सिंग्स वेरी बैडली, बड़ा ही बेकार तरीके से कर रहा है, तभी तो इसका सिर दुख रहा है। आगे देखिए दोस्तों, दे केम इन, करते हुए आया, श का मतलब साइलेंट, तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं साइलेंटली या क्वाइटली होना चाहिए, क्वाइटली यानी चुपचाप। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या आ जाएगा, ध्यान से देखिएगा, क्वाइटली, मेरी बात को समझते चलिएगा। आगे देखते हैं दोस्तों इस तरफ क्या है। शी शाउटेड एट मी, बहुत जोर से चिल्लाई, एंग्रीली एक वर्ड दे रखा है, यहां पे क्या आ जाएगा, angrily. She came run very fast, इसमें तो कुछ देखने की जरूरत ही नहीं है, फास्ट का फास्ट ही रहता है, फास्टली बनता ही नहीं है। ही वॉज ड्राइविंग बड़ा ही खतरनाक तरीके से, ऊपर एक वर्ड दे रखा था डेंजरसली, क्योंकि आप देख सकते हैं बड़ा ही डेंजरस है तो खतरनाक हो सकता है साबित। तो यहां आपने देखा दोस्तों किस तरीके से हमने एल वाई शब्द का प्रयोग किया। आगे चलते हैं दोस्तों, अब इस बार आपके पास दो बॉक्सेस हैं, बॉक्स ए और बॉक्स बी। आपको दोनों शब्दों का प्रयोग करना है, यानी वर्ब भी आप लगाइए, एडवर्ब भी आप लगाइए। ऐसा ही हमने एडजेक्टिव के टाइम किया था, नाउन भी आप लगाइए, एडजेक्टिव भी आप लगाइए। ऐसी एक्सरसाइज आई है, चलिए करके देखते हैं हम लोग। यहां हम कह रहे हैं I am going to tell you something, मैं कुछ ऐसा बताना जा रहा हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। लिसन केयरफुली, लिसन यहां से लिया, केयरफुली यहां से लिया। And I need your help, मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। तो अभी देखिएगा, मदद चाहिए तो क्या होगा यहां पे, जरा सोचिएगा। डैश डैश कम क्विकली, थोड़ा जल्दी आ जाओ भाई, कम क्विकली, बहुत जल्दी बुला लिया मैंने, है ना, क्योंकि मदद चाहिए मुझे। आगे देखिए, they dash at the end of the day they are always tired, थक जाते हैं वो, थकते हैं मतलब बहुत हार्ड वर्क करते हैं। दे वर्क हार्ड, सामने ही दे रखा है, आपको कोई दिमाग लगाना ही नहीं है भाई, हार्ड वर्क करते हैं तभी तो थक जाते हैं। I am tired, बहुत थक गया इस मॉर्निंग। I did not, मैं तो ढंग से सो ही नहीं पाया। Sleep well, I did not sleep well, भाई रात को ढंग से नहीं सोएगा तभी तो सुबह बहुत थकावा सा महसूस करेगा। You are a much better tennis player than me, मुझसे तो बहुत बढ़िया टेनिस खेलते हो तुम। When we play you always win इजीली, बहुत आराम से जीत जाती हो। विन इजीली लगाया मैंने, अब इजीली हो सकता है आगे कहीं लेना पड़े तो हटा देंगे यहां से। अभी देखिए, before you answer the question, तुम अपना आंसर दो उससे पहले क्या करना, थिंक केयरफुली, ध्यानपूर्वक सोचना, थिंक केयरफुली। भैया तुम ध्यान से सुनना, आंसर दो उससे पहले। I have met Alice, मैं एलिस से मिला हूं फ्यू टाइम्स पहले, but I don't know well, I don't know her very well, मैं बहुत अच्छे से उसको नहीं जानता हूं, नो हर वेरी वेल। क्या ये बात समझ आ रही है? अच्छे से नहीं जानता मैं। Our teacher isn't very good, teacher तो अच्छी है ही नहीं। समटाइम ही डजंट, क्यों? एक्सप्लेन क्लियरली, वो ध्यान से समझाते ही नहीं है हमारे टीचर भैया। ऐसा मैं तो नहीं हूं, मैं तो ढंग से समझा रहा हूं आपको, एक एक बात क्लियरली समझा रहा हूं आप लोगों को, बस आप हमारे साथ बने रहिए इस चैनल पे। चलो दोस्तों, तो ये एक्सरसाइज भी समझ आ गई है। आखिरी की कुछ एक्सरसाइजेस और बच जाती हैं, वो हम कर लेते हैं। आपको बताना है which is right, इनमें से सही कौन सा है भाई, एल वाई वाला या बिना एल वाई वाला। तो एल वाई वाला कहां लगाएंगे दोस्तों? अगर क्रिया की विशेषता बतानी है, कोई कार्य कैसे हो रहा है या कैसे कर रहा है उसकी विशेषता बतानी है आपको, तो एल वाई वाला वर्ड लगाइए, नहीं तो बिना एल वाई वाला वर्ड लगाइए। ध्यान से देखिए दोस्तों, डोंट ईट, ईट के लिए आया है, क्विकली आएगा भाई। वाई आर यू एंग्री, तुम्हारे लिए आया ना, तुम्हारे काम के लिए नहीं आया किसी। तुम एंग्री क्यों हो ऐसा बता रहे हो? तुम मुझ पे शाउट एंग्रीली करोगे, तुम तो स्वयं एंग्री कहलाओगे। I haven't done anything, मैंने तो कुछ भी नहीं किया, तो कौन सा राइट होगा दोस्तों? एंग्री राइट हो जाएगा। कैन यू स्पीक, स्पीक यानी बोलना, स्लोली, क्या तुम स्लोली बोल सकते हो? स्लो का स्लोली होता है, फास्ट का फास्टली नहीं होता, याद रखना बस। कम ऑन देव, आ जाओ भाई तुम। Why are you always so slow, you are slow, यानी इस बार पर्सन के लिए आया है, यहां पे स्पीक के लिए आया था। थर्ड वाले क्वेश्चन में वर्ब के लिए आया था तो एल वाई लगाया था। फोर्थ वाले के अंदर उस पर्सन के लिए लगाया तो स्लो लगाया है। Bill is very careful, careful driver adjective है, ड्राइवर के लिए एडजेक्टिव है, केयरफुल लगाओगे, एडवर्ब नहीं लगाओगे। Jane is studying hard, hardly तो होता ही नहीं है, हार्ड आपको हार्डली का मीनिंग बदल जाएगा, इसलिए अभी हार्डली पे हम दिमाग नहीं लगाएं। अभी तो hard as adjective as verb दोनों यही समझें आप। आगे देखिए, वेयर इज डायना, डायना कहाँ है भाई? She was here but she left suddenly, suddenly यानी अचानक से चली गई, लेफ्ट, लेफ्ट यानी चली जाना। वर्ब के लिए क्या लगेगा? एडवर्ब लग जाएगा। प्लीज बी क्वाइट, भैया बी के लिए तो क्वाइट ही आएगा, डू क्वाइटली, कोई करना है काम तो क्वाइटली आएगा, बनना है तो क्वाइट बनना एडजेक्टिव आ जाएगा।
Some companies pay their workers very badly, बड़ी बुरी तरीके से पे करते हैं, तो पे के लिए क्या आ जाएगा? बैडली। पे एक वर्ब है, एडवर्ब लगा दिया हमने। दोज ऑरेंजेस, वो वाले जो ऑरेंजेस हैं, संतरे नारंगी हैं, लुक नाइस, नाइसली नहीं आएगा, लुक नाइस। आपको याद होगा पिछले यूनिट में, पिछले वीडियो में हमने it look good, it looks good ऐसा कुछ बताया था, इट स्मेल्स बैड बताया था, वैसा ही आएगा। आखिरी एक्सरसाइज पे आ जाते हैं दोस्तों, लास्ट एक्सरसाइज, गुड और वेल का डिफरेंस। दोस्तों याद होगा आपको, वेल हमारा एडवर्ब है, कभी-कभी एडजेक्टिव है, लेकिन गुड एडजेक्टिव है हमेशा के लिए, बस ये ध्यान रखना है। एक एक सेंटेंस देखिएगा, इंग्लिश है तो गुड होगी, स्पीक है तो वेल होगा, स्पीक एक वर्ब है, इंग्लिश एक नाउन है। जैकी डिड, डिड यानी किया, वेरी वेल, उसने एग्जाम में अच्छा किया, तो डिड यानी एक वर्ब है, वर्ब के लिए एडवर्ब लगेगा, वेल लगेगा। The party was very good, party तो क्या है, एडजेक्टिव है, पार्टी नाउन है, नाउन के लिए क्या लगेगा, एडजेक्टिव। पार्टी बड़ी अच्छी थी, हमने बड़ा एंजॉय किया वहां पे। Martin has a difficult job, Martin का बड़ा मुश्किल काम है, but he does it well. क्यों लगाया दोस्तों? डज के लिए, डज यानी करता है, करने के लिए वेल लगा दिया हमने। हाउ आर योर पेरेंट्स, तुम्हारे पेरेंट्स कैसे हैं, are they well, are they good. यहां दोनों लगा सकते हो, मेरा ऐसा मानना है। वो ठीक है के लिए गुड भी लगा सकते, तबीयत अच्छी है के लिए वेल भी लगा सकते हो। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में दोनों आ सकते हैं। अदरवाइज जहां एडजेक्टिव था मैंने गुड लगाया था, मतलब एडजेक्टिव लगाना था वहां गुड लगाया था, जहां मुझे एडवर्ब लगाना था, जहां मुझे क्रिया की विशेषता करनी थी वहां वेल लगाया। Did you have a good holiday, क्या तुम्हारा अच्छा हॉलिडे रहा। Was the weather good, good दोनों जगह गुड आएगा, गुड़ गुड़ हो जाएगा पेट में। क्यों? क्योंकि यहां पे तुम्हारे पास था और यहां पे ये था। तो दोस्तों आपने यहां देखा किस तरीके से गुड और वेल को समझा, किस तरीके से एडवर्ब को समझा, और सबसे महत्वपूर्ण दोस्तों एडवर्ब और एडजेक्टिव का डिफरेंस जो है, ये जो ऊपर एक्सरसाइज करी ये बहुत जरूरी थी। बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में एज इट इज आती है ये एक्सरसाइज। अगर आप मेरी बात समझ रहे हैं तो बहुत अच्छे से समझिए, बहुत जरूरी है ये बात समझना। इसी तरीके से बने रहिए हमारे चैनल पे जिसका नाम है Digital Tyari। Thank you.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.